Hi guys, Kaise Ho सारे के सारे, वेलकम बैक। आज हम बात करने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट और थोड़ी सी चिंताजनक टॉपिक के बारे में कि क्या Xbox console war हारने वाला है, क्योंकि भाई ऑलरेडी तीन बार Xbox हार चुका है और उसने मुंह की खाई है। जब शुरू में हारा था Xbox पी एस टू से, फिर उसके बाद Xbox थ्री सिक्सटी हारा पी एस थ्री से, और अब हार चुका है Xbox वन PlayStation फोर से। तो क्या वापस से Xbox हारने वाला है? और एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि क्या Xbox अपने सारे एक्सक्लूसिव्स जो आने वाले हैं उनको multi-platform, मतलब PlayStation और Nintendo पे भी लॉन्च करेगा या नहीं। तो चलो आज की वीडियो में इन दोनों टॉपिक्स के बारे में बात करते हैं। भाई अगर आप कहोगे कि भाई हारने वाला है Xbox या नहीं, तो सिंपल शब्दों में हाँ, Xbox Series X हार चुका है PlayStation 5 से। और ये मैं नहीं कह रहा, ये खुद Xbox ने माना है कि वो हार चुके हैं। आप जाके चेक कर लेना IGN India पे, Microsoft admits Xbox has lost the console war as its battle for 69 billion Activision and Blizzard buyout. भाई ये मतलब खुद Xbox मान चुका है कि वो console war हार चुके हैं, PlayStation जीत चुका है हमेशा के लिए। मतलब आई थिंक अभी के लिए तो ये बात पक्की है, आई थिंक आगे जाके क्या पता भाई PlayStation हार जाए, पर अभी के लिए लगातार चार बार Xbox हार चुका है, मतलब ऑलमोस्ट लगातार 23 इयर्स के लिए, <laughs> क्योंकि जो ओरिजिनल Xbox था वो लॉन्च हुआ था 2001 में, तो 23 साल से लगातार हारे जा रहा है Xbox। और आई थिंक मुझे लगता है आगे भी हारेगा, क्योंकि भाई Xbox की जो मतलब जो वो सोचते हैं ना वो बहुत ही अजीब और अलग है comparing to Nintendo and PlayStation. चलो इसके बारे में थोड़ा और भी डिटेल से आगे बात करते हैं। तो भाई मुझे एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल मिला है लाइव वायर पे, इसमें लिखा हुआ था Xbox Series X exclusive game list, ठीक है। नीचे लिखा हुआ है the biggest Xbox exclusive for Microsoft's new line of of console. इसमें 22 गेम है। अब नीचे देखो यहाँ पे लिखा हुआ है 22 गेम है, तो चेक करते हैं इसमें कितने सारे गेम्स हैं जिसके लिए मैं Xbox लूंगा पर्सनली, ठीक है। मेरे पास है नहीं, पर मैं सोच सकता हूँ कि हाँ भाई अच्छे गेम्स है तो मैं इस गेम को ज़रूर लूंगा और इसके लिए मुझे Xbox लेना पड़ेगा तो मैं ले लूंगा। फर्स्ट गेम है 12 मिनट्स, जो एक टाइम एक्सक्लूसिव है, जो सिर्फ कुछ ही टाइम के लिए Xbox पे एक्सक्लूसिव था, तो इसके लिए मैं क्यों लूँ भाई, ये तो मैं किसी और प्लेटफॉर्म पे भी खेल लूँगा। तो first game time exclusive, second भी टाइम एक्सक्लूसिव, तो दो गेम हो चुके हैं। थर्ड गेम भी टाइम एक्सक्लूसिव, तीन गेम्स।
फोर्थ, अब भाई ये जो गेम है ये लॉन्च नहीं हुआ है, तो मैं इसको मैं अभी ना इसके बारे में कोई भी बात नहीं करूँगा कि ये गेम वर्थ इट है या नहीं, क्योंकि भाई इसका ना कोई ढंग का गेम प्ले अभी तक आया है, ना इसके बारे में कोई स्टोरी में बताया है, कुछ भी नहीं है, तो इसके बारे में मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा। तो तीन टाइम एक्सक्लूसिव हो चुके हैं। फोर्थ मतलब ये फिफ्थ है टाइम एक्सक्लूसिव, चार गेम्स हो चुके हैं। फिर है सिक्स क्रॉस फायर एक्स। अब भाई इसको जाके चेक कर लेना, इसके रिव्यूज़ इतने गंदे गंदे रिव्यूज़ है इस गेम के कि भाई बहुत ही बकवास गेम है ये। तो इसके लिए मैं क्यों लूँ गेम, तो भाई बिल्कुल भी नहीं। और चार टाइम एक्सक्लूसिव हो चुके हैं। Seventh game Echo Generation time exclusive, पांच गेम हो चुके हैं। फिर भाई एट्थ है एवर वाइल्ड, जिसको मैंने नहीं खेला है ना उसके बारे में मुझे कुछ पता है, तो मैं कुछ नहीं बोलूँगा। नाइन्थ भी है एक्सो वन, जो अगेन एक कंसोल एक्सक्लूसिव है, पर जिसके बारे में मैं नहीं जानता, तो नो कमेंट्स। फिर है भाई टेंथ हमारा एको मैका, जो एक टाइम एक्सक्लूसिव है, तो पांच गेम्स हो चुके हैं। फिर इलेवेंथ पे है फेबल, जो अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है, ना इसका कोई गेम प्ले आया है, कुछ भी नहीं आया, तो मैं, मैं क्यों ही बोलूँ। और भाई फेबल ना बहुत टाइम पहले ही फ्लॉप हो चुका था, तो उसको रिबूट करना मेरे हिसाब से अच्छी बात है, पर why I am take risk for a small game, ठीक है ना, मैं क्यों रिस्क लूँ भाई कि एक छोटे से गेम के लिए। तो फिर भाई twelfth game time exclusive. Thirteenth Forza Motorsport, जो भाई जिसको मिक्स रिव्यूज मिले हैं, तो मैं नहीं बोलूँगा। फोर्टीन्थ गेम टाइम एक्सक्लूसिव। भाई हमारा हेलो इन्फिनाइट, जो एक कंसोल एक्सक्लूसिव है। अब ये जो गेम है भाई, इसको मैं मान सकता हूँ कि हाँ भाई मैं इसके लिए एक कंसोल ले सकता हूँ, पर अगर मेरे पास पीसी है तो भाई मुझे कोई ज़रूरत नहीं है इस गेम को लेने की, क्योंकि मैं पीसी पे खेल लूँगा। मैं क्यों लूँ भाई कंसोल जब मेरे पास ऑलरेडी पीसी है, मेरे पास गेम पास है, तो मैं गेम पास पे खेल लूँगा इस गेम को। अगर भाई मुझे स्पाइडरमैन टू खेलना है तो मैं उसके लिए पी एस फाइव लूँगा, ठीक है ना, पर इस गेम के लिए मैं क्यों लूँ कंसोल, सिंपल सीधी बात है। सिक्सटीन पे है द मीडियम, जो अगेन एक टाइम एक्सक्लूसिव है। सेवनटीन पे है स्वॉन, जो अगेन टाइम एक्सक्लूसिव है, तो आपको पी एस फाइव पे मिल जाएगा। फिर एटीन पे है हेल ब्लेड टू, अब ये गेम अभी तक नहीं आया है, इसके जो गेम प्ले है वो कोई ढंग से प्रॉपर नहीं आया, तो मैं इसके बारे में कुछ नहीं बोलूँगा। नाइनटीन्थ स्टॉकर टू, ये गेम भी नहीं आया, पर भाई एक टाइम एक्सक्लूसिव है तो। और फिर ट्वेंटी पे है स्टेट ऑफ डिके थ्री, अब भाई डीके टू तो इतना ही बकवास गेम था, तो मैं थ्री को क्यों ही खेलूंगा। ट्वेंटी वन पे है टेट्रिस इफेक्ट, जो एक टाइम एक्सक्लूसिव है, तो मैं इसको भी क्यों ही खेलूंगा, इस गेम को मैं क्यों ही खेलूंगा सिर्फ Xbox पे। फिर ट्वेंटी टू पे है वॉर हैमर फोर्टी के डार्क टाइड्स, जो अगेन एक टाइम एक्सक्लूसिव है।
भाई इसको भी मैं क्यों लूँगा? तो भाई आउट ऑफ 22 13 गेम ऐसे है जो टाइम एक्सक्लूसिव है, इसको मैं दूसरे प्लेटफॉर्म से भी खेल सकता हूँ ईजीली। तो मैं किसी और प्लेटफॉर्म को छोड़ के मैं अगेन अलग से एक Xbox लूँगा। भाई अगर मेरे पास चलो पीसी है और मुझे हेलो इन्फिनाइट खेलना है, मैं पीसी पे खेल लूँगा, तो भाई Xbox की कोई नीड नहीं है। पर वहीं अगर भाई मुझे स्पाइडरमैन 2 खेलना है तो भाई मुझे पी एस फाइव लेना ही पड़ेगा, ठीक है। या मुझे अगर पीसी पे खेलना है स्पाइडरमैन 2 को तो मुझे 3-4 साल रुकना पड़ेगा, क्योंकि भाई 3-4 साल बाद ही PlayStation अपने पुराने गेम्स को पीसी पे लॉन्च करता है, ठीक है। तो भाई PlayStation तो भाई बहुत ज़्यादा स्मार्ट है, वो जानते हैं कि भाई उनके गेम इतने बड़े हैं, इतने अमेजिंग है कि भाई उनके गेम्स को खेलने के लिए उनके जो फैंस है या कोई और भी कंसोल ज़रूर लेंगे। पर वही भाई Xbox, बेशक Xbox के गेम अच्छे हो या ना हो, भाई आप पीसी पे खेलना चाहो खेल लो, आपको अगर Xbox लेना है उस पर भी ले लो, दोनों ऑप्शंस अवेलेबल है। पर भाई PlayStation पे सिर्फ एक ही ऑप्शन अवेलेबल है कि भाई PlayStation पे खेलो, या अगर आपको पीसी पे खेलना है तो भाई 3-4 साल रुकना पड़ेगा, उसके अलावा आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। अगर भाई Xbox चाहे तो वो सेम टैक्टिक्स PlayStation की तरह इस्तेमाल कर सकता है, जिसकी वजह से उनकी सेल्स जो है वो बढ़ जाएंगी, पर वो नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से उनकी सेल्स घटे जा रही है, घटे जा रही है और वो वापस से PlayStation से हार रहे हैं। भाई मुझे एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल मिला है जिसमें लिखा हुआ है कंसोल सेल फॉर 2023। इसमें हमें लिखा हुआ है कि कितने यूनिट सेल हुई है सारे कंसोल्स की, मतलब तीन main consoles, Nintendo Switch, Xbox Series X and S and P S five. पहले पे हमारा पी एस फाइव जिसने 22.5 मिलियन यूनिट्स को सेल किया है और उनकी जो सेल है ना वो 65% बढ़ी है 2022 से। फिर है सेकंड पे Nintendo स्विच जिसने 16.4 मिलियन यूनिट्स को सेल किया है, उनकी सेल घटी है 2022 से। फिर है लास्ट में हमारा Xbox Series X and S, मतलब दोनों की एस में एक्स की भी और एस की भी, इसने बेचे हैं 7.6 मिलियन यूनिट्स और उनकी भी 15% सेल घटी है 2022 से। अब भाई लास्ट 2-3 सालों से ना Xbox ने बहुत ही बड़ी बड़ी कंपनीज को खरीदा है, जैसे कि Bethesda एंड Activision। और Bethesda बहुत ही बड़ी सीरीज़ को लेके बैठा हुआ है, डूम इटर्नल, डूम सीरीज़ उनके पास है, फॉलआउट सीरीज़, मतलब अब तो फॉलआउट सीरीज़ को कोई नहीं पसंद करता, पर एक टाइम था भाई जब फॉलआउट सीरीज़ को बहुत लोग पसंद करते थे। हमारा वुल्फेनस्टाइन सीरीज़ एंड हमारी एल्डर स्क्रॉल सीरीज़।
भाई चार इतनी बड़ी बड़ी सीरीज है बेथेस्डा के पास और उनको एफ पी एस किंग माना जाता था एक टाइम पे। मतलब चलो अब तो वो बहुत ही बकवास बकवास गेम बनाए जा रही हैं, पर भाई एक टाइम पे बहुत ही अच्छी रेपुटेशन थी और बहुत ही अच्छा लॉयल फैन बेस था बेथेस्डा का। और सेम एक्टिविजन का भी। एक्टिविजन को भाई सब जानते हैं उनकी कॉल ऑफ ड्यूटी सीरीज से, और एक्टिविजन जो ब्लिजर्ड है उनको जानते हैं डियाब्लो सीरीज से। तो भाई इतनी बड़ी बड़ी सीरीज अब Xbox के पास है, अगर भाई इसके बाद भी Xbox का कोई फ़ायदा नहीं होता, उनकी सीरीज़ उनके जो कंसोल्स को कोई नहीं खरीदता, तो भाई इसमें गलती कंपनीज की नहीं, गलती Xbox की है। अब चेक करना लास्ट चार पाँच सालों से जितने भी PlayStation ने स्टूडियोज़ खरीदे हैं ना, सबने बहुत ही अच्छे अच्छे भाई कंपनीज को गेम डिलीवर करें। जैसे कि रिटर्नल, जो आई थिंक हाउसवेयर करके कुछ एक कंपनी है, उसने बना के दिया है PlayStation को, और भाई उस गेम के पीछे लोग पागल हैं। सेम जिनने डीमन सोल्स का रीमेक किया, आई थिंक उनका नाम भी कुछ ब्लू करके है, आई थिंक ब्लू उनका नाम मैं दे दूँगा आपको नीचे। इतने सारे बड़े बड़े स्टूडियोज भी वो भाई वो गेम डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं जो छोटे छोटे स्टूडियोज ने भाई करके डिलीवर PlayStation की रेपुटेशन को बढ़ाया है, ना कि घटाया है। अभी हाल फिलहाल में हेल डाइवर करके एक गेम है जो लॉन्च हुआ है पीसी पे भी और PlayStation 5 पे भी। तो जाके भाई अगर क्रेज देखना, लोग पागल हो चुके हैं इस गेम के पीछे। उसका नाम है हेल डाइवर 2। इतना पसंद कर रहे हैं इस गेम को, एक नई आईपी है आई थिंक इसलिए नई आईपी क्योंकि भाई वो सेकंड गेम बेशक है पर वो फर्स्ट गेम से बहुत ही अलग है, बहुत ही अलग है। तो एक चेक करना, ज़मीन आसमान का फर्क है दोनों गेम्स में, हेल डाइवर 1 में और हेल डाइवर्स 2 में। आई थिंक अगर ऐसे गेम्स Xbox निकालेगा तो भाई कोई नहीं रोक सकता Xbox को one of the best console company का दर्जा दिए बिना। तो भाई मैं आता हूँ अपने लास्ट टॉपिक पे कि क्या Xbox अपने बहुत ही बड़े बड़े exclusive games को PlayStation और Nintendo Switch पे लॉन्च करेगा या नहीं। तो इसका आंसर है मे बी, क्योंकि भाई सबके सब रूमर्स हैं, कोई भी पक्की डिटेल्स नहीं है, पर एक बार आर्टिकल पढ़ते हैं और फिर आपको क्लियर करता हूँ सारी बातें। जी लिखा हुआ है Microsoft to share details on bringing Xbox games to PlayStation next week. तो हमें नेक्स्ट वीक पता चलेगा कि भाई क्या सच में Xbox अपने बड़े बड़े गेम्स जो नहीं है उनको PS5 पे और Nintendo Switch पे लॉन्च करेगा या नहीं। नीचे पढ़ते हैं, Microsoft is planning to share details about its plan to bring Hi-Fi Rush and other Xbox exclusives to PS5 and Nintendo Switch consoles. According to the sources familiar with Microsoft's plan, details of Microsoft multi-platform plans has been gradually leaking, with the Verge reveals over the weekend that the upcoming Indiana Jones game <laughs> is being considered for PS5.
लो भाई, इंडियाना जोन्स को भी नहीं छोड़ा। <laughs> मतलब भाई इतने अच्छे अच्छे गेम्स जो लास्ट कुछ सालों में <laughs> Xbox में लॉन्च हो रहे हैं, मतलब रियलिटी में बकवास गेम्स जो लॉन्च हो रहे हैं, उनको आप जो अच्छी सेल्स जिनकी हुई भी नहीं है उसके बाद भी आप उनको पी एस फाइव पे और Nintendo स्विच पे लॉन्च कर रहे हो। मतलब भाई फिर कोई तुक बनता ही नहीं है Xbox के कंसोल्स को खेलने का, मतलब खरीदने का और खेलने का। अब भाई आने वाले टाइम में मुझे स्टारफील्ड, हेलो सीरीज़ या गियर्स ऑफ वॉर सीरीज़ या और भी कोई सीरीज़ या इंडियाना जोन्स करके ऐसे कोई गेम्स पी एस फाइव पे भी और हमारे Nintendo स्विच पे भी लॉन्च होंगे, तो भाई फिर Xbox कंसोल तो भाई फिर ख़त्म है। कौन लेगा फिर Xbox कंसोल को भाई? कोई भी नहीं लेगा। भाई आज तक मैंने कभी भी किसी भी कंपनी को नहीं देखा कि भाई जिनने अपने बड़े-बड़े गेम्स को मल्टी प्लेटफॉर्म्स पे लॉन्च किया हो। ठीक है भाई, Xbox पहली कंपनी होने वाली है। ठीक है, अब मुझे ऐसा कोई गेम याद ही नहीं आ रहा जो मुझे खेलने में मज़ा आए, जिसमें मैं खेल को बोलूँ कि भाई क्या गेम है यार, मतलब ये गेम तो गॉड ऑफ वॉर या स्पाइडरमैन लेवल जितना गेम है। भाई कोई है ही नहीं Xbox पे। मैं ये नहीं कह रहा कि ओपन वर्ल्ड गेम, ज़रूरी नहीं है कि हर बड़ा गेम ओपन वर्ल्ड ही हो, और भाई गेम में डिसेंसी, एक गेम में डिसेंट कॉम्बैट, स्टोरी, ठीक है, अ, अच्छी ग्राफिक्स, अच्छे मैप, अच्छा ओपन वर्ल्ड हो या ना हो उससे कोई मत, अ, फ़र्क नहीं पड़ता, पर एक गेम अच्छा होना चाहिए। आई थिंक फोर्जा 5 के बाद अभी तक कोई ऐसा गेम लॉन्च हुआ ही नहीं है बड़ा ट्रिपल ए गेम जिसको मैं बोलूँ कि भाई ये गेम तो ना नेक्स्ट लेवल है। तो भाई बस आज के लिए इतना ही। मतलब मुझे यकीन नहीं हो रहा कि भाई ऐसे Xbox भी कर सकता है, ठीक है, पर चलो कोई बात नहीं। आपके क्या थॉट्स हैं मुझे ज़रूर कमेंट में बताना। आज के लिए इतना ही। आपको अच्छी लगी वीडियो तो वीडियो को LIKE करें, SHARE करें, COMMENT करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.